कैलाश पर्वत, Mount Kailash, तिब्बत में स्थित एक पर्वत श्रेणी है। कैलाश पर्वत को दुनिया के सबसे रहस्यमयी पर्वतों में से एक माना जाता है। कैलाश पर्वत को भगवान शिव शंकर का निवास और ध्यान स्थान माना जाता है। आपको कैलाश पर्वत से जुड़ी महत्वपूर्ण जानकारियाँ। एक, कैलाश पर्वत तिब्बत में स्थित एक पर्वत श्रेणी है। दो, कैलाश पर्वत के पश्चिम तथा दक्षिण में मानसरोवर तथा राक्षस ताल झील है। कैलाश पर्वत की चोटियों के बीच स्थित झील को मानसरोवर झील के नाम से जाना जाता है। तीन, माना जाता है कि मानसरोवर झील में पवित्र डुबकी लगाने से पिछले सात जन्मों के सभी पाप मिट जाते हैं। चार, इसके अलावा यहाँ से कई महत्वपूर्ण नदियाँ जैसे ब्रह्मपुत्र, सिंधु, सतलुज और करनाली या घाघरा भी निकलती हैं। पाँच, मानसरोवर झील जो दुनिया में सबसे ऊंचाई पर स्थित शुद्ध पानी की सबसे बड़ी झीलों में से एक है और इसका आकार सूर्य के समान है। दूसरा झील राक्षस झील है जो दुनिया में सबसे ऊंचाई पर स्थित खारे पानी की सबसे बड़ी झीलों में से एक है। छह, कैलाश पर्वत को भगवान शिव का निवास स्थान माना जाता है, इसलिए हिंदू धर्म में इसका बहुत महत्व है। पौराणिक कथाओं के अनुसार कैलाश पर्वत पर भगवान शिव अपने परिवार के साथ रहते हैं। सात, कैलाश पर्वत को शिव पिरामिड के नाम से भी जाना जाता है। आठ, कैलाश पर्वत की ऊंचाई 6638 मीटर 21778 फुट है। नौ, उत्तर की ओर दूर तक कैलाश पर्वत के हिमाच्छादित धवल शिखर का रमणीय दृश्य दिखाई पड़ता है। दर्रा समाप्त होने पर तीर्थपुरी नामक स्थान है जहां गर्म पानी के झरने हैं। इन झरनों के आसपास चूनखड़ी के टीले हैं। माना जाता है कि यहीं भस्मासुर ने तप किया और यहीं वह भस्म भी हुआ था। दस, इसके आगे डोलमाला और देवीखिंड ऊंचे स्थान है, उनकी ऊंचाई 5630 मीटर 18471 फुट है। इसके निकट ही गौरीकुंड है। मार्ग में स्थान स्थान पर तिब्बती लामाओं के मठ हैं। ग्यारह, दुनिया की सबसे ऊंची चोटी माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई 8848 मीटर है, जिसे अभी तक 7000 से ज्यादा लोग फतह कर चुके हैं, लेकिन कैलाश पर्वत पर आज तक कोई नहीं चढ़ पाया, जबकि इसकी ऊंचाई एवरेस्ट से लगभग 2210 मीटर कम है। बारह, कैलाश पर्वतमाला कश्मीर से लेकर भूटान तक फैली हुई है और लाचू और झोंगचू के बीच कैलाश पर्वत है जिसके उत्तरी शिखर का नाम कैलाश है। इस शिखर की आकृति विराट शिवलिंग की तरह है। तेरह, मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक एक पर्वतारोही ने अपनी किताब में लिखा था, लेकिन इस पर्वत पर रहना असंभव था क्योंकि वहां शरीर के बाल और नाखून तेजी से बढ़ने लगते हैं।
इसके अलावा कैलाश पर्वत बहुत ही ज़्यादा रेडियोएक्टिव भी है। चौदह चूंकि कैलाश पर्वत हिंदू धर्म में काफ़ी महत्व रखता है, इसलिए इस पर कभी किसी के नहीं चढ़ पाने के पीछे कई कहानियां प्रचलित हैं। पंद्रह कुछ लोगों का मानना है कि कैलाश पर्वत पर भगवान शिव निवास करते हैं, इसीलिए कोई जीवित इंसान वहां ऊपर नहीं पहुंच सकता। व्यक्ति मरने के बाद या वो जिसने कभी कोई पाप न किया हो। सोलह जिन लोगों ने कैलाश पर्वत की चोटी पर पहुंचने की कोशिश की है, उनका कहना है कि कभी-कभी अत्यधिक खराब जलवायु परिस्थितियों के कारण और कभी-कभी पहाड़ द्वारा अपने लक्ष्य स्थान को बदलने के कारण कोई भी अपने प्रयास में सफल नहीं हुआ है। यानी उन लोगों ने महसूस किया कि, कि कैलाश पर्वत की चोटी पर चढ़ने के दौरान वे अपने रास्ते से भटक जाते थे। सत्रह पौराणिक कथाओं के अनुसार भगवान ऋषभदेव ने यहीं निर्वाण प्राप्त किया। अठारह जैन धर्म में भी इस स्थान का बहुत महत्व है। उन्नीस हिंदू पौराणिक कथाओं में इस बात का भी उल्लेख किया गया है कि यदि आप कैलाश पर्वत की यात्रा करते हैं तो मानसरोवर झील में स्नान करने का सबसे उपयुक्त समय प्रातः तीन बजे से पाँच बजे का है, जिसे ब्रह्म मुहूर्त के नाम से जाना जाता है। ऐसा माना जाता है कि इस समय देवता भी स्नान करने के लिए इस झील पर आते हैं। बीस माना जाता है कि कैलाश पर्वत के ठीक नीचे मृत्युलोक स्थित है, जिसकी बाहरी परिधि बावन किलोमीटर है। इक्कीस कैलाश पर्वत पर जब सूर्योदय के समय सूर्य की किरणें पड़ती है तो विशाल स्वास्तिक की आकृति बन जाती है। बाईस कैलाश पर्वत पर समय तेजी से बीतता है। वहां जाने वाले यात्रियों और वैज्ञानिकों ने अपने बाल और नाखूनों की तेजी से बढ़ते हुए देखा है, जिससे जिसके आधार पर उनका अनुमान है कि कैलाश पर्वत पर समय तेजी से बीतता है।